बिहार के नियोजित शिक्षक अब काफी जीत के करीब पहुंच गए हैं। इसी बीच माध्यमिक शिक्षक संघ के प्रदेश महासचिव का एक बड़ा बयान आ गया है। उन्होंने कहा कि नीतीश की घोषणा का अपमान हो रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की घोषणा का अपमान कर रहे हैं शिक्षा विभाग के पदाधिकारी। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव ने के के पाठक को खरी खोटी भी सुनाया है। बता दें कि अब इनके द्वारा भी बयान देना शुरू हो गया है और तमाम चीज़ों को रखने की कोशिश की जा रही है, नियोजित शिक्षकों की समस्याओं को रखने की कोशिश की गई है। तो अब कहा जा रहा है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की घोषणा को अपमानित किया जा रहा है, अपमान किया जा रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Magadh Samvaad और मैं हूं सुनील। दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। आपको बता दें कि बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष रघुवंश प्रसाद सिंह एवं महासचिव और पूर्व सांसद शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने कहा है कि बिहार विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 के प्रावधानों के विरुद्ध शिक्षा विभाग द्वारा बार बार निराधार निर्देश देकर शिक्षकों को डराया धमकाया जा रहा है और उन्हें गुमराह करने की कोशिश किया जा रहा है। यह बयान आपको आया है माध्यमिक शिक्षक संघ की ओर से। उन्होंने कहा है कि शिक्षकों को धमकाना, फुसलाना पूर्णतः गैर कानूनी है और अनैतिक है। तमाम नियोजित शिक्षक तमाम नियोजित शिक्षकों एवं पुस्तकालय अध्यक्षों को किसी भी पदाधिकारी की ऐसी धमकी से घबराना नहीं है। जल्दबाजी में कोई भी आत्मघाती फैसला नहीं लेंगे। उन्होंने नियोजित शिक्षकों एवं पुस्तकालय अध्यक्षों से अपील की है कि पहले से भी ज़्यादा सांगठनिक एकता, संघीय निष्ठा और राज्य संघ के निर्णयों का मजबूती से पालन करते रहें। आपकी एकता से आपको सारी उपलब्धियां प्राप्त होगी। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ हर मुसीबतों और कठिनाइयों का मुकाबला किया है और आगे भी हम लड़ेंगे और जीतेंगे भी। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देशों का उल्लेख उल्लेखित करते हुए उन्होंने कहा कि जो पदाधिकारी नियोजित शिक्षकों एवं पुस्तकालय अध्यक्षों को कंप्यूटर सीखने का दबाव दे रहे हैं, उन्हें 2006 से लेकर 2020 तक की नियमावली में नियमावलियों में नियमावलियों के संशोधनों, परिवर्तनों एवं अर्हता की शर्तों का अध्ययन करना चाहिए, जिनमें कंप्यूटर ज्ञान की अर्हता निर्धारित नहीं है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री की सार्वजनिक घोषणा ने में भी इस शर्त का कोई उल्लेख नहीं किया गया है। तो वहीं शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने कहा है कि हम लोगों ने नियोजित शिक्षकों के लिए बिहार लोक सेवा आयोग की परीक्षा में शामिल होने का विरोध किया था। तत्कालीन पक्ष एवं विपक्ष के विधायकों ने नियोजित शिक्षकों के न्यायोचित मांगों का भरपूर समर्थन किया था, जिसके चलते मुख्यमंत्री ने मामूली परीक्षा लेकर शिक्षकों एवं पुस्तकालय अध्यक्षों को राजकर्मी का दर्जा देने की घोषणा की थी। परंतु अधिकारियों द्वारा सक्षमता परीक्षा में भाग लेने के शर्त के साथ ही जिले का विकल्प सामूहिक तबादले और ऑनलाइन परीक्षा की शर्त लाद दी गई है। उन्होंने बताया कि जब बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षाओं में शामिल होने वाले नवयुवक शिक्षित बेरोजगार की कंप्यूटर आधारित परीक्षा नहीं ली गई तो अधिकतम 20 वर्षों एवं न्यूनतम 15 से 16 वर्षों के अनुभवी शिक्षकों से बिना ज्ञान के कंप्यूटर आधारित परीक्षा लेना और उसमें शामिल नहीं होने के कारण सेवा से हटा देने की गैर कानूनी धमकी देना मुख्यमंत्री की घोषणा का अपमान है। शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने कहा है कि अभी जबकि राज्य में राजनीतिक अस्थिरता माहौल अस्थिरता का माहौल, मंत्रियों के अस्थायी विभागों का आवंटन नहीं हुआ है, सरकार को 12 फरवरी को विश्वास मत प्राप्त करना है। ऐसी स्थिति में नियोजित शिक्षकों एवं पुस्तकालय अध्यक्षों को डराना, धमकाना अधिकारियों का अमर्यादित, अशोभनीय और अनैतिक आचरण है। अधिकारी शिक्षकों को धमकी और प्रलोभन से विचलित करना बंद करे, यह इस लहजे में कहा गया है। तो संगठन नियोजित शिक्षकों के लिए बिल्कुल लगातार अड़े खड़े हैं और अपनी मांगों पर लगातार आवाज़ उठा रही है। इसी दरमियान कई तरह के कार्यक्रम भी किए गए, जहां आदेश के प्रतियां जनाए गए, मशाल जुलूस निकाला गया और 13 फरवरी को विधानसभा के घेराव करने की भी बातें आ रही है, आई है, यानी आदेश दिया गया है शिक्षक संगठनों के द्वारा कि हम लोग पूरे बिहार में मशाल जुलूस निकालेंगे, विरोध प्रदर्शन करेंगे। इस स्थिति में देखिए, शिक्षक जो हैं उस समय को याद कीजिए जब आग्रह किया गया था कोरोना काल में, जब हड़ताल पर नियोजित शिक्षक थे तो मुख्यमंत्री ने आग्रह किया था कि आप अपने हड़ताल को वापस ले लीजिए, कोरोना के दौर से गुजरा जा रहा है। तो शिक्षकों ने मर्यादित रूप से उसे अपना वापस ले लिया था और काम पर लौट गए थे। कोरोना में स्कूलों में ड्यूटी किया था, बाहर से आने वाले लोगों को ठहराया था, सेवा किया था। और आज भी जब राजनीति की स्थिति इस तरह से उठा पटक है तो शिक्षक यह भी सोच रहे हैं कि राज्य की स्थिति कुछ और है, इस स्थिति में हमें आज इस दौर से गुजारा जा रहा है। तो कहीं ना कहीं शिक्षक भी सशंकित हैं और न जाने किस बात को लेकर शिक्षा विभाग है कि परीक्षा इस ढंग से लेनी है और सुधार की बात तो हो रही है, लेकिन किसी तरह का पत्र नहीं निकाला जा रहा है। अब शिक्षक इसमें क्या करते हैं यह तो आने वाला वक्त ही गवाह होगा, समय निर्धारित बताएगा। लेकिन बताया जा रहा है कि 13 फरवरी को विधानसभा घेराव में काफ़ी संख्या में नियोजित शिक्षक शिक्षिकाएं पटना की धरती पर पहुंचेंगे और बड़ा आंदोलन करने की बातें हो रही है। लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर और बता दें कि उससे पहले ही शिक्षा विभाग का एक और चौंकाने वाला पत्र आ सकता है, जिसमें आपको खुशखबरी भी मिल सकती है या फिर बहुत बड़ी निराशा भी हाथ लग सकती है। तो हमारे साथ बने रहिए और देखिए कि अगला शिक्षा विभाग का क्या पहल हो सकता है, क्या हो सकता है। जैसा कि आप जान रहे हैं, देख रहे हैं कि एक तरफ शिक्षक जो है, नियोजित शिक्षक जो है, फॉर्म भी भर रहे हैं। करीब चालीस हजार शिक्षकों ने अब तक फॉर्म भरने की सूचना प्राप्त हुई है। नौ तारीख के डेट में हमने एक वीडियो में बता भी दिया है कि तीस हजार से पार शिक्षकों ने फॉर्म फिलअप कर दिया है और एक दिन और हो गया तो चालीस के करीब तो जरूर पहुंच गया होगा, या ना तो पचास पहुंचने वाला होगा या उससे भी पार कर गया होगा। एक तरफ आंदोलन और दूसरे तरफ फॉर्म। लेकिन इसी बीच के के पाठक ने, अपर मुख्य सचिव ने अब शिक्षकों के बीच, नियोजित शिक्षकों के बीच जाना भी शुरू कर दिया है और उन्हें समझाने की कोशिश किया जाने लगा है कि आपको डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है, भयावह की स्थिति में रहने की ज़रूरत नहीं है, आपको तीन के बदले पाँच मौका दिए जाएंगे, आप इससे कुछ डरिए मत, फॉर्म भरिए। यहाँ तक उन्होंने कहा कि आप अस्सी परसेंट शिक्षकों को अपने ही में जिले में रहने का मौका मिलेगा। इसका मतलब साफ है कि अब अपर मुख्य सचिव सारी मांगों को समझ रहे हैं, लेकिन किस चीज़ पर अड़े हुए हैं, डटे हुए हैं, यह तो वही जाने। फिलहाल अब ऐसा लगने लगा है कि बहुत जल्द ही इन तमाम बिंदुओं पर अपर मुख्य सचिव विचार कर संशोधन की बात करेंगे, संशोधन का पत्र निकालेंगे, जो आपके लिए बड़ी खुशखबरी होगी। शिक्षक क्या मांग कर रहे हैं कि ऑनलाइन परीक्षा को ऑफलाइन में बदल दिया जाए, अंतर जिला तबादले को ऐच्छिक तबादला में बदल दिया जाए, और हमारी नौकरी जाने की जो बात हो रही है वो नौकरी बिल्कुल बरकरार रहे, क्योंकि हम तो ना तो घर के रहेंगे ना तो घाट के रहेंगे, इसलिए नौकरी पर कोई हम बात सुनना नहीं चाहते हैं। तो मत सुनिए, हमारे साथ बने रहिए, तमाम खबरों से अपडेट रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।